Dragon is called Dragon in Hindi. Here are 5 important facts about the Dragon in the context of mythology and culture. 1. Sanskritic Mahatwa Dragon का Sanskritic Mahatwa सभी देशों में अलद होता है. चीनी Sanskriti में Dragon को सौभाग्य और शक्ती का प्रतिक माना जाता है, जबकि European Sanskriti में उन्हें अक्सर भयानक और विनाशकारी मना जाता है. 2. Akaar और Ruk Dragon का आकार और Ruk संस्कृती से संस्कृती बदलता है. चीनी Dragon आमतोर पर सांप के समान दिखते हैं और उनके पास चार पैर होते हैं, जबकि European Dragon का आकार ज़्यादा तर विशाल होता है, वियुर सकते हैं और उनके पास आगफूंक में की क्षमता होती है. 3. Dragon की उपस्थिति Dragon की उपस्थिति वे भी मिठकों और पौरानित कथाओं में मिलती है, जैसे कि महाभारत और रामायम में नाग संप और नागिं संप रानी की उपस्थिति है, जो Dragon के रूप में देखी जा सकती है. 4. मोधी स्वरू कई Dragon कथाओं में ये प्रानी स्वर्यम को अन्य रूपों में बदलने की प्षमता रखते हैं। इस प्षमता का रुप्योग करके वे अक्सर मनुश्यों को ब्रमित करते हैं या उनकी मदद करते हैं। 5. Dragon और कला ग्रेडन की कल्पना और चित्रन कला, साहित्य और फिर्मों में एक महत्वपुन भुनिका निभाते हैं। उनकी छवियां शक्ति, सम्रुद्धी और विशालता की प्रतीक हैं।